हाय गाइस तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redgear Cosmo 7.1 gaming headphones के बारे में कि क्या 2023 में अपने लॉन्च के इतने सालों बाद भी ये हेडफोन वर्थ है कि नहीं, इसी के बारे में आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये है Redgear Cosmo 7.1 gaming headphone का बॉक्स जो आपको कुछ ऐसा मिलता है। अगर हम इसके बॉक्स कंटेंट की बात करें तो इसके अंदर आपको एक यूज़र मैनुअल एक रेडगियर का स्टिकर एंड आपको अपना हेडफोन मिल जाता है। अब सबसे पहले अगर हम इस हेडफोन की बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो नो डाउट बिल्ड क्वालिटी इस हेडफोन की काफ़ी बढ़िया है, जो प्लास्टिक एंड मेटल की बिल्ड के साथ आता है और जो प्लास्टिक यूज़ हुआ है वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। ये जो इसका हेडबैंड है, यहाँ पर आपको मेटल मिलता है और ये आपको सस्पेंशन वाला मिलता है। मतलब आपके सर के हिसाब से अपने आप ही एडजस्ट हो जाएगा। एंड इस टाइप के बढ़िया भी रहते हैं बार बार एडजस्ट करने का झंझट नहीं रहता है। एंड अगर हम इसके एयर कप्स की कुशनिंग की बात करें तो वो भी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है, काफ़ी मोटी एंड सॉफ्ट है। मतलब कंफर्ट के मामले में भी ये हेडफोन काफ़ी बढ़िया है। एंड जो इसके एयर कप्स है, इसके दोनों साइड्स में आपको आरजीबी भी मिल जाती है, जो शुरुआत में तो सिंक में चलती है दोनों साइड, लेकिन कुछ टाइम बाद दोनों का तालमेल थोड़ा सा बिगड़ जाता है। वैसे हेडफोन में लाइट्स देते ही क्यों है? क्योंकि जो यूज़ कर रहा है उसको तो दिखने वाली है नहीं, फर्जी का फीचर ही है, मैं तो ऑफ़ करके ही रखता हूँ। अब अगर हम इस हेडफोन की माइक की बात करें तो इसमें आपको एक्सटेंडेड माइक मिलता है, जिसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। एंड माइक की भी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। ये रहा mic test. Hello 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 one two three one two three mic testing mic testing. तो आपको इस हेडफोन के माइक की क्वालिटी कुछ ऐसी मिलती है। अब अगर हम इस हेडफोन के कुछ स्पेक्स की बात करें तो Redgear Cosmo 7.1 gaming headphones में आपको 50 mm के ड्राइवर्स मिलते हैं, जो आते हैं 32 ओम की इंपिडेंस के साथ, जिनका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आपको 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज तक का मिलता है, जो आजकल हर कोई लिख देता है। तो इस पर ज़्यादा भरोसा मत करना। एंड जो माइक है वो आपको ओमनी डायरेक्शनल मिलता है। एंड वायर आपको इस हेडफोन में 2.2 मीटर्स की मिलती है, जिसमें आपको इस हेडफोन का कंट्रोलर भी मिल जाता है, जिसमें आप इस हेडफोन की लाइट्स को ऑन ऑफ़ कर सकते हो, माइक को म्यूट अनम्यूट कर सकते हो एंड इसकी वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हो। एंड बाकी वायर के एंड में आपको यूएसबी कनेक्टर मिल जाता है। एंड वायर की क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है ठीक ठाक मोटी है। अब अगर हम इस हेडफोन की साउंड क्वालिटी की बात करें तो वो आपको काफ़ी अच्छी मिलती है गेमिंग हेडफोन के हिसाब से। एनिमी के फुट स्टेप आपको काफ़ी क्लियरली सुनाई देंगे। एंड अगर आप इस हेडफोन्स में मूवीज़ या फिर म्यूज़िक सुनना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। बेस भी इस हेडफोन में काफ़ी अच्छा है। एंड लाउडनेस तो पूछना मत, मेरे हिसाब से तो मुझे काफ़ी ज़्यादा लगी। अब बात करते हैं इसके 7.1 सराउंड साउंड की, जो इसका की फीचर है। तो सबसे पहले तो इसके ड्राइवर्स नहीं मिलते हैं। 2021 से जो पहले हेडफोन्स आए थे, उनके ड्राइवर्स अलग हैं एंड नए वालों के अलग हैं। ऑफिशियल साइट में इसके ड्राइवर्स हैं तो लेकिन वो डाउनलोड ही नहीं होते। बड़ी मुश्किल से मुझे कहीं से मिल गए। ड्राइव पे अपलोड कर दिए हैं, डाउनलोड कर लेना, क्योंकि ड्राइवर्स के बिना 7.1 साउंड काम भी नहीं करेगा। अब अगर हम इसके नॉर्मल साउंड एंड 7.1 साउंड को कंपेयर करें तो इन दोनों में ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है। हल्का फुल्का अंतर आपको महसूस होगा कि हाँ भैया थोड़ा बहुत सराउंड साउंड तो है, लेकिन एकदम थिएटर वाला एक्सपीरियंस मिल जाए, ये आप इन हेडफोन से उम्मीद मत करना, जो ठीक ही है क्योंकि बजट हेडफोन है एंड उसके हिसाब से काफ़ी बढ़िया है। अब ये हेडफोन पहले ही काफ़ी बढ़िया था, जब ये सत्रह सौ, अठारह सौ का बिकता था, लेकिन अब तो और भी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी बन गया है, क्योंकि अभी के टाइम पे रेडगियर का Cosmo 7.1 gaming headphone आपको अंडर वन थाउज़ेंड रुपीज़ का मिल जाएगा, जो काफ़ी बढ़िया डील है एंड इस हेडफोन को काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी भी बना देती है।
एंड मुझे तो नहीं लगता थाउज़ेंड रुपीज़ के अंदर, अरे हज़ार तो छोड़ो, पंद्रह सौ के अंदर भी इससे बढ़िया हेडफोन नहीं मिलेगा आपको, अगर आप कोई बजट Gaming Headphone ढूंढ रहे हो तो। मतलब कि अपनी प्राइस के हिसाब से एक नंबर Gaming Headphone है। बस इसके एयरकप्स बड़े आराम से निकल जाते हैं। बस एक ही चीज़ मुझे खराब लगी इस हेडफोन की, बाकी सब तो बढ़िया है। तो बस इतना ही था आज की वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को Share करें, चैनल को भी Subscribe कर लें, साथ ही उस Bell Icon को भी ज़रूर दबाएँ। और अगर आप Redgear के Cosmo 7.1 Gaming Headphone को बाय करने में इंटरेस्टेड हो तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। एंड अगर आप Amazon से कुछ बाय करना चाहते हो तो उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहीं से जाके बाय करना। तो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, Till then bye.